कि फाइव ड्रिलियन डॉलर एकाना में इसका सपना संजोया है 130 करोर देश्वासी अगर छोटी-छोटी चीजों को लेके चल पड़े तो फाइव ड्रिलियन डॉलर एकाना में प्रियों को मुश्किल लगता है वो गलत नहीं हो सकते हैं लेकिन अगर मुश्किल काम नहीं करेंगे तो देश आगे कैसे बढ़ेगा मुश्किल चुनावतियों को नहीं उठाएंगे तो चलने का मिजाज कहां से बढ़ेगा और जब इकोना भी बढ़ती है तो जीवन भी बहतर बनाने की सुविदा मनती हैं चोटे से चोटे व्यक्ति के सपनों के सातार करने के लिए अउसर प्यादा होते हैं रोड़ बैंड की कनेक्टिविटी हो लांग डिस्टन्स एजुकेशन की सुविदा हो यह सारे जब सपने देखते हैं इन सपनों को ले करके हम चलना चाहते हैं इस पार तुम हो गम है उस पार न जाने क्या होगा देश के एकनामी स्कूल के बाहर नंगे पाव हाथों में गंदी गोरिया और पोलोथिल लिये ज्ञागते हैं यह बच्चे बड़े स्कूल की बाउंडरी के बाहर से देखते रहते हैं स्कूल के केमपस की उस अंजानी दुनिया को जिनमें उनहीं के हमरुम्र के बच्चे पढ़ते हैं फुटबॉल और टैनिस जैसे गेम खेलते हैं नमस्कार मैं हूँ पिकुल भास्कर आज हम आपको इस दुनिया की ऐसी हक्तत से रुबरू कराने जा रहे हैं जिसको जानते हुए भी दुनिया अंजान रहती है इस पार और उस पार की दुनिया के लिए कैसे बन गई है एक डिवार और कैसे समाज में ये दिवार तो आईए आपको लेकर चलते हैं दिवार के उस पार हम अगर अपनी ग्रोध की बात करते हैं तो शायद हमारे देश के जो एक प्रतिशत लोग है उनके पास देश की 87 प्रतिशत से जादा पैसा उनके पास है तो उस तरह से अगर आप देखिये तो ग्रोध हो सकता है आपके एकोनॉमी में ग्रोध दिख रही हो लेकिन क्या लोग बड़े देशाथ हैं क्या लोगों की ग्रोध हो रहे हैं डेवलप्मेंट हो रहा है राइट टू एजुकेशन जो भी सरकार में खुरी कर रखा है कि इस बच्चे को नहीं सकता था जो अभी समय करदा वी इन रहा था मतलब ही है कि सभी बच्चों का चाहे वो धनी घर का हो और गरीब घर का वच्चा हो सबको इक्वल अधहार है, इक्वल राइट से अपने एजुकेशन के लिए फंडमेंटल राइट्स होने के बावजूद भी, ज्यादा तर जो बच्चे होते हैं आम तोर पे यही एसी एस्टी के बच्चे होते हैं, जिसको आप धरित बच्चे के रुपन देख सकते हैं। कि के बावज थिए्ट के रेसलेज में में बहुत दूर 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 परदकशला जाता है जो भेडर हो पेंप पर्तो दूर लगजाता है, जो पेंडाकय हो जन Teleki्το सैनल अगता है पाप दाब च्चाण में तोर लगजाता है, तौर चू लगजाता है, यह जदून को उन्यां यह काम भाईसा फुद हमसे वो लगता है, मलगुरी एकना है, तो भी इंचान है, हम भी इंचान है, वो आज क्यों गंदगे में, क्योंकि भाई हमारा किसमत से गंदगे है और हम खुद हातों से गंदगे लिए उतर गया है मारा समाज बेसे कि लिए अंडिमोकरिक सोसाइटी है, अलोकतांत्रिक सोसाइटी है, अलोकतांत्रिक सोसाइटी है, अलोकतांत्रिक सोसाइटी है, अलोकतांत्रिक इसलिए कह रहा हूं कि डॉक्टर भी आरंबेटकर ने इसको कहा कि यह बिमार समाज के लोग है, और यह बिमा जब एक तमाज का सपना देखते हैं उस समाज में एक तरफ हम बड़ी बड़ी बिल्डिंग मना रहे हैं और इसकूल के नाम रख रहे हैं केम्ड कंब्रिजं मना बड़ी ब्रटेन की विश्वित दयालयों से और इक तरफ बड़ी उसका नहीं दे पा रहे हैं उन बच्चों को याँ बच्चों को सुविधार नहीं दे पा रहे हैं इसके वो हगदार है प्राइमरी स्कूल की देस्ता है तो आप वहीं से देखे कि कैसे एड्यचीन से दीरे दीरे अपने आप ही लोगों को काटने की वैबस्ता है इसकूल क्यों नहीं जाते हैं पापा बोला क्लास पाच तक सब पढ़ सकते हैं लेकिन उसके बाद जब उतने इंस्टिटूशन्स ही नहीं है कि सब को आप लेके जा पाएं तो आप कैसे कह सकते हैं कि आप चाते हैं कि आबादी पुरी तरीके से पढ़ने के लिए जाए या सभी लोग एक तरह से शिक्षित हो आप नही नीचे पाच वी तक सब पढ़ जाएंगे घर स्कूल कम हो गए और कम हो गए इल्वस्टी बहुत कम हो गए तो वो जो पिरामेट है वो सीधे से आपको बताता है कि आपने ड्रॉप आउट की विवस्ता पहले से कहीं है कि हर व्यक्ती नहीं पहुच सकता उस पिरामेट की आप अगर पड़े लेखा करता है कुछ तो कुछ कर लगता कोई बीजिस करके खा लगता है वात है हम उतना भी नहीं किया है तो तीन जरुपे कमाता है जाने गाश तो सो जात नं तिरकमाता है कुम आप गरणा जोगिस कर दोसे तीन जरुपे करां करूंगे दिन भर उसी में पानी खर सा उसी में घर के राई उसी में है पच्चा का सारा पैसे बशे कर दो कर दो जो मास है हमारा जो जाधा तर जो आबादी है हमारी वो गरीबी में धकिलती चली जा रही है और उस आंकलन को अगर हम नहीं कर पा रहे हैं तो यह कहीं न कहीं हमें बहुत पिछार देगा एक लगल के लागए इसकुल में एडमिट करने जाओगे भाई अधर कट पंगेगा इसलीफ यह पंगेगगा भीजलीबी जाओदी देगे जहां से बच्चों के बाद आती है वहां मुझे बहुत दुख से एक एना पढ़ रहा है कि क्योंकि बच्चे-ःफ भूटर्स ने पालिटिकल पार्टी बदली हैं लेकि बच्चों के मुद्दे को बहुत प्रियोरि अगर सरकर उपर से पैन नहीं घुमाती तो यह सब यह सब सीस अगर नहीं देगा तो एडमिशन मत कराना तो थोरी टीचार लोग मना कर सकते हैं अगर सरकर बोल देती तो एक प्रोप अगर होगा एडमिशन करवा दिया तो हो जाती है बच्चे भंए देश के लगबख 40% आबादी बनाते हैं लेकिन उनके लिए जो बजट हमारी सरकार आवंटित करती है वो इतना कम होता है कि वो 30-40% आबादी के लिए कहीं से भी आप उसको जस्टिफाइए नहीं कर सकते हैं बात है, जिसकों पर आप खर्च नहीं कर रहे हैं, उसकी गोहत्यज़िश करे सकती हां, जिसकों माङ्मप देया, लिए MINEC अखर्ष marga, या और जिसकी वज़े से यह बता पाना आँ के लिए मुश्किल होता है कि किस्टे बच्चे चाहिए पर देटा अपको कही जगे तो दिखेगा कि एक भी बच्चे चाहिड लेबर में नहीं लेकिन क्या ऐसा है जिस टेट में आप शड़क पर निकल जाए आपको चार बच्चे काम क करना कारेक्रम बहुत से हैं आटी एक्ट है जो कि कहता है कि हर बच्चे को कंपलसरी रूप से शिक्षा मिलनी ही चाहिए और उस एक्ट के अनुसार हर बच्चे का मतलग वह बच्चा भी जो चाइड लेबर में है तो उसकी जगह सड़क पर या किसी के घर पर काम करने के लिए नहीं है उसकी जगह स्कूलों में है और चौदा साल तक आपका चाइड डिखारू अलेबर आट भी है और अगर इसी तडिके का लोगों उसको सपक अंपलॉई कर रहे हैं तो उसांपलॉएर को सजा भी तो इस तरीके के एक्ट हमारे पास है लेकि फिर भी उन एक्ट को हम जमीन पर नहीं उतार पा रहे हैं क्योंकि शायद हम देखी नहीं पा रहे हैं कि कितने बच्चे किस सिचुएशन में कहां पर मौजूगी क्या यहां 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 लोग लाफों को दुपए कमाते हैं किया किसी की नजर इस पर नहीं पड़ी है विभाव के पास तो आइडिया ही नहीं है अब विभाव को तो पता ही नहीं कि एजुकेशन के माद्धन से हमको अपने बच्चे की जिन्दगी को बदला जा सकता उनका संगills पले पेट का संग Hillин यह पापी पेट का सवार तो पापी पेट के लिए इन बच्चों को उनके माता पीटा भेज देते हैं कच्रा बिनने के वो जो बच्चा सड़क पर दिख रहे हुसे देखकर के हमें दर्द नहीं हूड हमें नहीं लग रहा कि यह बच्चा मेरे बच्चे की तरह स्कूल में क्यों नहीं है उस दिन तक हम इस समस्या से नहीं दोड़ों पढ़ेंगे तो यहां हमको अवेरनेस की ज़रुत है कि जो माबाब खुद नहीं पढ़े उनको पढ़ाई की इंपोर्टन्स कैसे पता चलेग तो पेरेंट्स के साथ अवेरनेस जेनरेशन करना उसके साथ साथ कॉपरेट्स और जो बाकी लोग इस समाज में थोड़ा सा आए कह सकते हैं कि हायर अपस हैं उनको इस चीज के लिए अवेर करना कि वो कैसे कॉंट्रिब्यूट करें इस सुसाइटी में एक एक्वालिटी कहिकरने के लिए गुद्मन्न को अपनी सीकें्स पर दुबारा से सारी देखना चाहिए कि कैसे यह स्कीम्स नीचे तक जा पाए बहुत अच्छी स्कींस बहुत अच्हे प्रों करती हैं लेकिन वह जिनके लिए दिजाइन उते हैं वहां तक पहुंच नहीं पाते अमर्त असन ये बात कई बार कह चुके हैं, जो हमारे देश के नॉबिल प्राइज विंणर थे, वो ने कहा था कि एलिमेंटरी एजुकेशन को सुधार्ने की जरूरवत है, क्योंकि एलिमेंटरी एजुकेशन में ज्यादा तर गाउ घर की जो बच्चे आते हैं, या गड़ी समाज के उपर सेंटरल फोकस कभी दरी समाज पर रहा ही नहीं इसलिए बच्चे बाहर है हर एक व्यक्ति जो शायद एक चाइड लेबर को एंप्लॉई कर लेता है उस तक ही अवेरनेस पहुचाना कि बच्चों से काम करवाना बच्चों से कोई भी चीज सड़क पर खरीद ल पाएगे अगर इसमें वो इच्छा होगी कि रोज वो बिल्डिंग के पीछे पीछे देखता हुगा कि कास में इस स्कूल में पढ़ता है अगर इसमें बच्पन से ही जजवा रहा कि एक दिन में अभी कुछ पढ़ लेक्के कुछ बनूंगा या ना भी पढ़ पाया तब तो हो सकता है कि वो इस अभी बर्दमान सुथी हुए है उससे निकल बाए वो उसके जजवे की बात रहे है अगर अगर श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत